नमस्कार बच्चों, आज हम अध्ययन करेंगे साँवले सपनों की याद अध्याय का। इनके लेखक हैं जाबिर हुसैन। जो पहले देखते हैं जाबिर हुसैन के बारे में, लेखक के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। जाबिर हुसैन का जन्म सन 1945 में गांव नौनही राजगीर जिला नालंदा बिहार में हुआ था। बिहार जो राज्य है वहां पर एक जिला है नालंदा, वहां पर एक गांव है नौनही गांव राजगीर, वहां पर इनका जन्म सन 1945 में हुआ था। अंग्रेजी भाषा एवं साहित्य के प्राध्यापक रहे। इन्होंने शुरुआत में जो अपने अध्यापन का कार्य किया उन्होंने शुरू में अंग्रेजी भाषा का और साहित्य का। सक्रिय राजनीति में भाग लेते हुए 1977 में मुंगेर से बिहार विधानसभा सदस्य निर्वाचित हुए और मंत्री बने। उसके बाद में अध्यापन कार्य को छोड़कर ये राजनीति में भाग लेना शुरू करते हैं और 1977 में मुंगेर जो एक जिला है वहां से बिहार विधानसभा के चुनाव ये लड़ते हैं वहां से, और लड़ने के बाद में वहां से जीतते हैं और एक बिहार की जो विधानसभा के सदस्य मनोनीत मतलब निर्वाचित किए जाते हैं और वहाँ सदस्य बनने के बाद में मंत्री बन जाते हैं। वर्ष उन्नीस सौ पचानवे से बिहार विधानसभा परिषद के सभापति हैं और ऐसा है कि उन्नीस सौ पचानवे के बाद में जो बिहार की जो विधानसभा विधान परिषद है, विधान परिषद के ये सभापति बने हुए हैं। जाबिर हुसैन हिंदी, उर्दू तथा अंग्रेजी तीनों भाषाओं में समान अधिकार के साथ लेखन करते हैं। उनकी हिंदी रचनाओं में जो आगे हैं, डोला बीबी का मजार, अतीत का चेहरा, लोगा, एक नदी रेत भरी प्रमुख है। इन्होंने देखो, इन्होंने क्या हिंदी में भी रचनाएं लिखी, उर्दू में भी लिखी और अंग्रेजी में भी लिखी, लेकिन हिंदी की जो मुख्य रचना है वो है जो आगे हैं, डोला बीबी का मजार, अतीत का चेहरा, लोगा, एक नदी रेत भरी, ये इनकी प्रमुख रचना है जो हिंदी में लिखी गई है। अपने लंबे राजनीतिक सामाजिक जीवन के अनुभवों में उपस्थित आम आदमी के संघर्षों को उन्होंने अपने साहित्य में प्रकट किया है। जो भी रचनाएं इन्होंने लिखी हैं उन रचनाओं में उन्होंने अपना जो राजनीतिक और सामाजिक जीवन में जो अनुभव उन्होंने प्राप्त किए हैं उन अनुभवों को ही उन्होंने साहित्य में प्रकट किया है। मतलब अपनी रचनाओं में उन्होंने वो अनुभव लिखे हैं। संघर्षरत आम आदमी और विशिष्ट व्यक्तित्व के पर लिखी गई उनकी डायरियां चर्चित प्रशंसित हुई हैं और इन्होंने संघर्षरत आम आदमी, संघर्षरत का मतलब अपने जीवन में संघर्ष करते हुए आगे बढ़ने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनका अपन इन्होंने व्यक्तित्व, उनके व्यक्तित्व के बारे में लिखा है और वो भी लिखा है अपनी डायरियों में, मतलब संस्मरण लिखा, संस्मरण को भी डायरी के माध्यम से इन्होंने लिखा है। जाबिर हुसैन ने डायरी विधा में एक अभिनव प्रयोग किया है जो अपनी प्रस्तुति और शैली और शिल्प में नवीन है। इन्होंने एक नया प्रयोग किया, जो भी संस्मरण होता था उस संस्मरण को अपनी डायरी के माध्यम से इन्होंने लिखने का प्रयत्न किया है और ये एक नया अनुभव है, नया प्रयोग है ये। प्रस्तुत पाठ जून उन्नीस सौ सत्तासी में प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी सालिम अली की मृत्यु के तुरंत बाद डायरी शैली में लिखा गया संस्मरण है। डायरी में भी लिखा गया है और संस्मरण संस्मरण किसी की याद में हम कुछ लिखते हैं तो संस्मरण होता है। तो इन्होंने जो डॉक्टर सालिम अली हैं, प्रसिद्ध विज्ञानी थे, पक्षी विज्ञानी थे, उनका उन्होंने संस्मरण के रूप में लिखा है, मतलब उनकी याद के रूप में उनको लिखा है। सालिम अली की मृत्यु से उत्पन्न दुख और अवसाद को लेखक ने सांवले सपनों की याद के रूप में व्यक्त किया है। उनके, उनकी मृत्यु होने के बाद में सालिम अली की उनको जो दुख हुआ, उनका जो अवसाद हुआ, ये अवसाद को उन्होंने सांवले सपनों की याद के रूप में इन्होंने वहां पर प्रस्तुत किया है। सालिम अली का स्मरण करते हुए लेखक ने उनका जीवन चित्र प्रस्तुत किया है। यहाँ भाषा की रवानी और अभिव्यक्ति की शैली दिल को छूती है और इन्होंने जिस भाषा का प्रयोग किया है और इस जिस रूहानी मतलब जिस सटीक भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है, बहुत ही दिल को छू लेने वाली भाषा का इन्होंने यहाँ पर प्रयोग किया है। देखिए, सांवले सपनों की याद, सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादी की तरफ अग्रसर है। कोई रोक टोक सके कहाँ संभव है। जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, मृत्यु होने के बाद में वह बिल्कुल शांत हो जाता है, उसकी तरफ से कोई भी बातें नहीं की जाती। ऐसा ही यहाँ पर डॉक्टर सालिम अली के लिए कहा गया है, क्योंकि जो एक मौत होती है, मौत के बाद में जो हुजूम, एक जो भीड़ जो चलती है, उस भीड़ का, उस भीड़ में चल रहे हैं सालिम अली। और यहाँ पर सालिम अली के उनके बारे में कहा गया है जो परिंदों के खूबसूरत पंखों पर, परिंदे का मतलब पक्षी, पक्षियों के खूबसूरत पंखों पर उनकी यादें चली जा रही हैं। क्यों याद पक्षियों पर क्यों चल रही हैं? पक्षियों पर इसलिए चल रही हैं क्योंकि जो डॉक्टर सालिम अली हैं उन्होंने अपना पूरा जीवन पक्षियों की देखरेख में, उनको समझने में, उनकी देखभाल करने में, उनकी सुरक्षा करने में और उनको खोजने में अपना व्यतीत किया है। तो आज भी उन पक्षियों की यादों पर ही उनका हुजूम चल रहा है, मतलब वो भीड़ है वो उनकी यादों पर चली जा रही है, उनके पंखों पर चली जा रही है। इस हुजूम में आगे आगे चल रहे हैं सालिम अली, अपने कंधों पर सैलानियों की तरह अपने अंतहीन सफर का बोझ उठाए। और इस जो हुजूम चल रहा है, ये जो भीड़ चल रही है, इस भीड़ में सबसे आगे चल रहे हैं वो डॉक्टर सालिम अली हैं या फिर सालिम अली हैं। और वो उनके कंधों पर सैलानियों की जो पर्यटक होते हैं उनका जो अंतहीन सफर, ऐसा सफर जो कभी समाप्त नहीं होता है, उसका बोझ उठाए हुए वो आगे आगे चले जा रहे हैं।
लेकिन सफ़र पिछले तमाम सफरों से भिन्न है। ये यात्रा जो कर रहे हैं, ये यात्रा है जिन्होंने अपने जीवन में जो यात्राएँ की हैं, उन यात्राओं से बिल्कुल भिन्न है, उनसे बिल्कुल अलग है। भीड़ भाड़ की ज़िंदगी और तनाव के माहौल से सालिम अली का यह आखिरी पलायन है। ये जो भीड़ भाड़ की ये जो जीवन होता है, जीवन में आप सभी समझ सकते हैं क्योंकि सभी के पास में बहुत से काम होते हैं, व्यक्तियों के पास में हमेशा भीड़ भाड़ रहती है, वो व्यस्त बहुत रहते हैं। तो इन सब चीज़ों से, इस ज़िंदगी के तनाव के माहौल से, जिस ज़िंदगी की भीड़ भाड़ से वो निकल चुके हैं और ये उनका आखिरी पलायन है। आखिरी पलायन का मतलब वो आखिरी बार यहाँ से जा रहे हैं। अब तो वो उस पक्षी, वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे हैं, जो ज़िंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो। अब ऐसे पक्षी के एक से पक्षी वो बन चुके हैं, उस पक्षी के जैसे बन चुके हैं जो वन पक्षी है और वो प्रकृति में विलीन हो रहा है अपनी ज़िंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद में। पक्षी है, उड़ता है, उड़ते उड़ते बोलता जाता है, गीत गाता जाता है। जब उसकी मृत्यु पास में होती है तो भी अंत में भी मैं उड़ने का प्रयास करता है और गीत गाने की कोशिश करता है। तो ऐसा ही लोग सालिम अली हैं, वो भी उस प्रकृति में विलीन होने जा रहे हैं, उसमें मिलने जा रहे हैं। जहाँ से उनका अस्तित्व शुरू हुआ था वहीं पर उनका समाप्त हो रहा है। कोई अपने जिस्म की हरारत दिल और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। अगर हम अपने शरीर की जो हरकत है, अपना जो शरीर है, वो भी अगर हम उस पक्षी को दें, अपने दिल की धड़कन भी उस पक्षी को दे दें, तो भी वो पक्षी दोबारा उठकर ज़िंदा नहीं होगा, क्योंकि अब उसकी मृत्यु जब हो चुकी है तो उसे दोबारा उठने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, वह दोबारा नहीं गा सकेगा। मुझे नहीं लगता कोई सोए पक्षी को जगाना चाहेगा, और मुझे ये भी नहीं लगता, लेखक यहाँ कहते हैं कि जो पक्षी बिल्कुल शांत होकर सो चुका है उस पक्षी को कोई जगाना चाहे, मुझे ऐसा भी नहीं लगता कि कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो उसे जगाना चाहेगा। वर्षों पूर्व खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं। ये उन्होंने वर्षों पहले कहा था कि जो लोग हैं, व्यक्ति हैं, मनुष्य हैं, वो पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं। आदमी की नज़र से देखने का मतलब है कि हमेशा व्यक्ति है वो लोभ की भावना से देखता है, लालच की भावना से देखता है कि कुछ प्राप्त करने की लालसा से देखता है। तो पक्षियों की तरफ़ भी वो ऐसे ही देखते हैं। यह उनकी भूल है। ठीक उसी तरह जैसे जंगलों और पहाड़ों, झरनों और आबशारों को वो प्रकृति की नज़र से नहीं, आदमी की नज़र से देखने को उत्सुक रहते हैं। जो भी हमारे पास में प्रकृति है, जंगल है, पहाड़ है, पेड़ पौधे हैं, झरने हैं, नदियाँ हैं, इन सबको मनुष्य है वो अपनी नज़र से देखता है, प्रकृति की नज़र से नहीं। प्रकृति की नज़र का मतलब है उन्हें संभाल के रखते हुए, उनकी देख रेख करते हुए, उनकी सुरक्षा करने का काम नहीं, बल्कि उनको समाप्त करने के बारे में सोचता है मनुष्य। तो ये हमेशा मनुष्य की उत्सुक भरी नजरें होती हैं कि वह उससे क्या प्राप्त कर सकता है, उसे प्राप्त करने की इच्छा ही हमेशा रहती है।
भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज़ का मधुर संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांच का सोता पूर्ता महसूस कर सकता है? भला ही मतलब ऐसा ही कोई व्यक्ति होगा जो इस चीज़ को महसूस नहीं कर पाएगा। जब कोई पक्षी बोलता है, उसकी जो चहचहाट की जो आवाज़ आती है, उसका मधुर संगीत जब सुनाई देता है तो मन के अंदर एक गुब्बार सा फूटता है, एक झरना सा फूटता है। अपने मन के जो भाव होते हैं, वो बाहर निकल कर आने को बेताब हो जाते हैं। ये सब कब होता है? जब हम पक्षियों की आवाज़, उसका मधुर संदूर सॉरी, मधुर संगीत जब सुनते हैं, तब ऐसा होता है। एहसास की ऐसी उबड़ खाबड़ ज़मीन पर जन्मे मिथक का नाम है सालिम अली। और एहसास जो भावनाएँ होती है मन के अंदर, उनकी उबड़ खाबड़ जो ज़मीन होती है, मतलब किसी के अंदर होती है, किसी के अंदर ये भावनाएँ नहीं होती है। इसी प्रकृति में, इसी ज़मीन पर उनका जन्म हुआ था। पता नहीं इतिहास में कब कृष्ण ने वृंदावन में रासलीला रची थी और सौ गोपियों को अपनी शरारतों का निशाना बनाया था। अब कह नहीं सकते कि वो जो वृंदावन है, वृंदावन में श्री कृष्ण वहाँ पे कब रहे, कौन कब उन्होंने अपनी रासलीला वहाँ पे रची थी, मतलब वहाँ पे रासलीला की थी और कब गोपियों से उन्होंने शरारतें की थी, इसके बारे में हम कह नहीं सकते हैं कि ये कब हुआ था। कब माखन भरे भांडे फोड़े थे। भांडे का मतलब होता है बर्तन, मिट्टी से बने हुए बर्तन, और दूध छाली से अपने मुँह भरे थे। दूध है, दही से इनसे इनसे उन, उन्होंने अपना मुँह भरा हुआ था, मतलब दूध और दही उनको बहुत पसंद था। उस समय सब वो कहीं से भी किसी के पास रखा होता था, उसको निकाल कर वो खाते थे। कब वाटिका में छोटे छोटे किंतु घने पेड़ों की छांव में विश्राम किया था। कब दिल की धड़कनों को एकदम से तेज करने वाले इस अंदाज में बंसी बजाई थी। और दिल की धड़कनें तेज होता थी, हो जाती थी। कहा जाता है कि जब श्री कृष्ण बंसी बजाया करते थे तो लोगों के दिल की धड़कनें एकदम से बढ़ जाया करती थी, मतलब वो तेज हो जाती थी। और पता नहीं कब वृंदावन की पूरी दुनिया संगीतमय हो गई थी। और ऐसा कहा जाता है कि श्री कृष्ण जब बंसी बजाया करते थे, मुरली बजाया करते थे, उस समय उसके जैसे ही बजती थी वैसे ही वृंदावन के जो वासी हैं उस वातावरण में खो जाते थे, उस संगीत में खो जाते थे और उन्हें कुछ भी पता नहीं रहता था कि उनके वो कहाँ खड़े हैं, क्या काम कर रहे हैं, उस चीज को सबको भूल जाते थे। केवल उनके कानों में वो बांसुरी की आवाज है, वो बांसुरी की आवाज ही उनके कानों में गूंजती रहती थी। उसी को उनका मतलब उसी के प्रति वो आकर्षित हो जाते थे, वही उन्हें सुनाई देती थी, बाकी किसी की आवाज उनको सुनाई नहीं देती थी। पता नहीं ये सब कब हुआ था, लेकिन जो आज भी वृंदावन जाए तो नदी का सांवला पानी उसे पूरे घटनाक्रम की याद दिला देगा। हर सुबह सूरज निकलने से पहले जब पतली गलियों से उत्साह भरी भीड़ नदी की ओर बढ़ती है तो लगता है जैसे उस भीड़ को चीरकर अचानक कोई सामने आएगा और बंसी की आवाज पर सब किसी के कदम थम जाएँगे। घटनाक्रम अभी वही है, ज़िंदगी बदल चुकी है, लोग अभी भी नदी के किनारे जाते हैं, लेकिन अभी भी ये लगता है कि कोई आएगा उस भीड़ से आते आगे आके वो क्या अपनी बंसी बजाएगा, उसकी आवाज़ हमको सुनाई देगी और सुनाई देते ही वहाँ पर जो लोग हैं उनके कदम थम जाएँगे, ऐसा लगता है। हम उन चीज़ों को अगर हम वृंदावन जाते हैं, यमुना नदी को देखते हैं तो हम उन चीज़ों को महसूस वहाँ पर करते हैं। हम हर शाम सूरज ढलने से पहले जब वाटिका का माली सैलानियों को हिदायत हिदायत देगा तो लगता है जैसे बस कुछ ही क्षणों में वो कहीं से आ टपकेगा और संगीत का जादू वाटिका के भरे पूरे माहौल पर छा जाएगा। अब जब शाम हो जाती है तो सेला जो वाटिका होती है, बगीचा होता है, उसका माली है, हिदायत देता है सैलानियों को कि आप शाम हो चुकी है, आप अपने घर जाइए। लेकिन उस समय भी ऐसा लगता है श्री कृष्ण कहीं से आएँगे और यहाँ पर अपनी मुरली बजाना शुरू कर देंगे। वृंदावन कभी कृष्ण की जो बांसुरी के जादू से खाली हुआ है क्या? कभी ऐसा हुआ है कि वृंदावन है जो श्री कृष्ण की जो बांसुरी जो बजती थी उसका जो जादू था उससे वह खाली हो गया हो, मतलब उससे अलग हो गया हो, ऐसा कभी नहीं हो सकता है। मिथकों की दुनिया में इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले एक नजर कमजोर काया वाले उस आदमी पर डाली जाए जिसे हम सालिम अली के नाम से जानते हैं। उम्र को सती तक पहुँचने में थोड़े ही दिन बचे रहे थे, बच रहे थे। संभव है लंबी यात्राओं की थकान ने उनके शरीर को कमजोर कर दिया हो और कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी उनकी मौत का कारण बनी हो। अभी ऐसी ही बात हम श्री श्री कृष्ण के बारे में जो बात कर रहे थे कि कैसे वृंदावन है उनके जादू से अलग नहीं हो सकता है, ऐसे ही ये दुनिया बनती है, उस दुनिया में सालिम अली को भी हम महसूस कर सकते हैं। सालिम अली भी कुछ ऐसे ही थे, उनकी उम्र है, उम्र का पड़ाव बिल्कुल समाप्त होने वाला है और अब उनके जो शरीर है बिल्कुल कमजोर हो चुका है, क्योंकि उन्होंने जीवन में बहुत यात्राएँ की हैं पक्षियों को खोजने के लिए, पक्षियों की सुरक्षा के लिए, पक्षियों के लिए उन्होंने अपना जीवन समर्पित किया है। इसके लिए उनका शरीर अभी है वो कमजोर हो चुका है। उनकी मौत का कारण है वो कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी बनी है। लेकिन अंतिम समय तक मौत उनकी आँखों से वह रोशनी छीनने में सफल नहीं हुई जो पक्षियों की तलाश उनकी हिफाजत के प्रति समर्पित थी। पक्षियों की सुरक्षा के लिए उनके मन में, उनकी आँखों में जो रोशनी थी, उस रोशनी को उनकी मौत के साथ, मतलब मौत भी उनकी रोशनी को समाप्त नहीं कर पाई है। सालिम अली की आँखों पर चढ़ी दूरबीन उनकी आँखों के बाद ही, ही तो उतरी थी और वो हमेशा अपने साथ में दूरबीन रखा करते थे। उस दूरबीन को उनकी मृत्यु के बाद में ही उनसे अलग किया जा सका। उन जैसा बर्ड वाचर शायद ही कोई हुआ हो, लेकिन एकांत क्षणों में सालिम अली बिना दूरबीन भी देख, देखे गए हैं। दूर क्षितिज तक फैली जमीन और झुके आसमान को छूने वाली उनकी नजरों में कुछ कुछ वैसा ही जादू था जो प्रकृति को अपने घेरे में बाँध लेता है। सालिम अली उन लोगों में थे जो प्रकृति के प्रभाव में आने का की बजाय प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने के कायल होते हैं। ऐसे व्यक्तियों में शामिल किया जाता है सालिम अली को जो प्रकृति से प्रभावित नहीं होते बल्कि प्रकृति को खुद से प्रभावित कर देते हैं। उनके लिए प्रकृति में हर तरफ हँसी खेलती रहस्यमयी रहस्य भरी दुनिया पसरी थी, यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए घड़ी थी। मतलब घड़ी का मतलब होता है बनाना। तो उन्होंने ऐसी रहस्यमय दुनिया, हंसती खेलती हुई दुनिया उन्होंने प्रकृति में बनाई थी, क्योंकि हमेशा वो क्या पक्षियों के साथ में रहा करते थे, उन्हीं के साथ में रहते हुए बहुत प्रसन्न रहते थे, हँसते खेलते हुए अपना जीवन यापन करते थे। इनके, इसके गढ़ने में उनकी जीवन साथी तहमीना ने काफ़ी हद मदद पहुंचाई थी। तहमीना स्कूल के दिनों में उनकी सहपाठी रही थी। तहमीना उनकी पत्नी का नाम था, उनकी जीवन साथी थी वो। तो वो उन्होंने जो जो प्रकृति के साथ में जो दुनिया उन्होंने बनाई है, उस दुनिया में सबसे ज़्यादा मदद उनकी पत्नी है तहमीना, उन्होंने की थी। वो हमेशा उनके साथ रही थी। अपने लंबे रोमांचकारी जीवन में ढेर सारे अनुभव के मालिक सालिम अली एक दिन केरल की साइलेंट वैली को रेगिस्तानी हवा के झोंकों से बचाने का अनुरोध लेकर चौधरी चरण सिंह से मिले थे। वे प्रधानमंत्री थे। चौधरी साहब गाँव की मिट्टी पर पड़ने वाली पानी की पहली बूंद का असर जानने वाले नेता थे। पर्यावरण के संभावित खतरों का जो चित्र सालिम अली ने उनके सामने रखा, उसे उसने उस उनकी आँखें नम कर दी थी। अब एक बार क्या है, जो केरल है वहाँ पे साइलेंट वैली है, वहाँ पे पक्षी पाए जाते हैं। उनको बचाने के लिए, उनकी रक्षा करने के लिए वो सालिम अली है, वो चौधरी चरण सिंह के पास में जाते थे और उनको सारी बातें बताते हैं कि कैसे ये पक्षी नष्ट हो जाएँगे, मतलब इनकी जीवन वो समाप्त हो जाएगा। तो चौधरी चरण सिंह उनकी बातों से प्रभावित होकर, प्रभावित इतने होते हैं कि उनकी आँखों में आँसू आ जाते हैं, उनकी आँखें नम हो जाती हैं। आज सालिम अली नहीं है, चौधरी साहब भी नहीं है, कौन बचा है जो अब सौंधी माटी पर उगी फ़सलों के बीच एक नई भारत की नींव रखने का संकल्प लेगा? कौन बचा है जो अब हिमालय और लद्दाख की बर्फीली जमीनों पर जीने वाले पक्षियों की वकालत करेगा? कि कैसे लद्दाख की जो और हिमालय जहाँ पर बर्फ़ ही बर्फ़ रहती है हमेशा, हर दिन, हर बारह महीने वहाँ पर बर्फ़ रहती है, वहाँ पर जो पक्षी रहते हैं उनके बारे में कौन सोच पाएगा? ये अभी इनके बारे में सोचने वाला कोई भी नहीं रह गया है। सालिम अली ने अपनी आत्मकथा का नाम रखा था फॉल ऑफ ए स्पैरो। मुझे याद आ गया, डी एच लॉरेंस की मौत के बाद लोगों ने उनकी पत्नी फ्रीडा लॉरेंस से अनुरोध किया कि वे अपने पति के बारे में कुछ लिखे। डी एच लॉरेंस है, वे भी एक पक्षी विज्ञानी थे। उनके बारे में जब उनकी मृत्यु हुई तो उनके बारे में उनकी पत्नी से जब पूछा गया तो वो क्या लिखती हैं, फ्रीडा चाहती तो ढेर सारी बातें लॉरेंस के बारे में लिख सकती थी, लेकिन उसने कहा मेरे लिए लॉरेंस के बारे में कुछ लिखना असंभव सा है। मैं कहती हैं कि मैं लॉरेंस के बारे में कुछ लिखूं ये मेरे लिए संभव नहीं है। मैं इसे महसूस कर सकती हूँ उन चीज़ों को, लेकिन उन चीज़ों को मैं शब्दों के माध्यम से बयां नहीं कर पाऊँगी। मुझे महसूस होता है मेरी छत पर बैठने वाली गौरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें जानती है, मुझसे भी ज़्यादा जानती है।
वो सचमुच इतना खुला खुला और सादा दिल आदमी था। मुमकिन है लॉरेंस मेरी रगों में, मेरी हड्डियों में समाया हो, लेकिन मेरे लिए कितना कठिन है उसके बारे में अपने अनुभव को शब्दों का जामा पहनाना। मुझे यकीन है मेरी छत पर बैठी गोरैया उसके बारे में और हम दोनों ही के बारे में मुझसे ज़्यादा जानकारी रखती है। जो फ्रीडा लॉरेंस है, वो कहती हैं कि वो बिल्कुल खुले, सादा दिल, बिल्कुल साफ़ दिल के आदमी थे और साथ में वो मेरे शरीर के अंदर, मेरी रगों में, मेरी हड्डियों में बसे हुए हैं, समाये हुए हैं। लेकिन उनके अनुभव जो उन्होंने मेरे साथ में जीवन व्यापन किया, जो अनुभव उन्होंने प्राप्त किए, उनको मैं शब्दों का जमा पहनाना मतलब शब्दों के माध्यम से उनको व्यक्त नहीं कर पाऊँगी, उनके अनुभवों को मैं शब्दों का जमा नहीं पहना पाऊँगी मतलब उनको अनुभव को व्यक्त नहीं कर पाऊँगी शब्दों के माध्यम से। मुझे यकीन है और मुझे लगता है कि मेरी छत पर जो गोरैया बेटी है, वो उनके बारे में, साथ ही मेरे बारे में, यानी हम दोनों के बारे में हमसे ज़्यादा जानकारी वो रखती है। जटिल प्राणियों के लिए सालिम अली हमेशा एक पहेली बने रहेंगे। बचपन के दिनों में उनके एयरगन से घायल होकर गिरने वाली नीले कंठ की वह गोरैया सारी ज़िंदगी उन्हें खोज के नए नए रास्तों की तरफ़ ले जाती रही। बचपन में जब वो खेल रहे थे तो उनके उनके हाथ में जो एयरगन थी उससे एक चिड़िया घायल हो जाती है और उस घायल होकर वो गिर पड़ती है। वहीं से उनका मन चिड़ियों की और पक्षियों के प्रति, उनको जानने के प्रति जागृत होता है, उनके प्रति महसूस करते हैं वो इस बात को कि मुझे अपना जीवन है वो इस दिशा में ही लगाना चाहिए। और वहीं से वो नए नए रास्तों में जाते हैं, चिड़ियों के बारे में, पक्षियों के बारे में अध्ययन करते चले जाते हैं। ज़िंदगी की ऊंचाइयों में उनका विश्वास एक क्षण के लिए भी डिगा नहीं, वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक ज़िंदगी का प्रतिरूप बन गए थे। जो एक प्राकृतिक ज़िंदगी है, एक सादा जीवन होता है, जिसमें किसी प्रकार का कोई छल कपट वगैरह नहीं होता है, ऐसा जीवन जो लॉरेंस, डी एच लॉरेंस ने जो जीवन जिया था, वैसा ही जीवन सालिम अली ने भी जिया है। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू के बनने की बजाय अथाह सागर बनकर उभरे थे। जिस प्रकार जो प्रकृति की जो दुनिया होती है, प्रकृति को जानने के लिए उसमें एक टापू मतलब एक छोटा रूप हो गया, लेकिन वो एक सागर थे, मतलब उनमें बहुत कुछ समाया हुआ था। वो इस प्रकृति को समझने में उन्होंने अपना पूर्ण जीवन व्यापन कर दिया था, पूरा अनुभव उन्होंने प्राप्त किया था, तो वे एक सागर बनकर उभरे थे। मतलब सागर के समान, जैसे सागर बड़ा होता है उसमें बहुत से चीजें शामिल होती है, मतलब समाहित रहती हैं, वैसा ही सालिम अली के साथ में था, वो भी एक सागर बन चुके थे। इसके प्रकृति के अनुभव है उनमें भरे हुए थे। जो लोग उनके भ्रमणशील स्वभाव और उनकी यायावरी से परिचित हैं, उन्हें महसूस होता है कि वो आज भी पक्षियों के सुराग में ही निकले हैं और अब बस अभी गले में लंबी दूरबीन लटकाए अपने खोजपूर्ण नतीजों के साथ लौट आएँगे। और जो लोग उनसे मिले थे, उनका जो स्वभाव जानते थे, उनका भ्रमणशील स्वभाव है, यात्रा करने वाला यायावरी, यात्रा करने वाला जो स्वभाव है उससे परिचित थे, वो लोग अभी भी महसूस करते हैं कि वो पक्षियों की सुराग में, सुराग का मतलब तलाश में, पक्षियों की तलाश में वो निकले हैं और अभी आएँगे और उनके गले में जो लंबी जो दूरबीन है वो लटकी हुई आएगी और खोजपूर्ण नतीजों मतलब उन्होंने क्या क्या चीज़ें खोजी हैं, उनके नतीजे लेकर, उनके परिणाम लेकर कर वो अभी लौट आएँगे। जब तक वो नहीं लौटते, क्या उन्हें गया हुआ मान लिया जाए? लेकिन मुझे लगता है कि जब तक वो लौट कर नहीं आते हैं, तब तक क्या ऐसा मान लिया जाए कि वो हमेशा के लिए यहाँ से चले गए हैं। मेरी आँखें नम है, सालिम अली तुम लौटोगे ना। और लेखक कहते हैं, अंतिम पंक्तियाँ हैं कि मेरी आँखें उनका वर्णन करते हुए, करते नम हो चुकी हैं, मेरी आँखों में आँसू आ चुके हैं। उनको बातें कहते हुए, उनके अनुभव कहते हुए, उनके जीवन को बताते हुए, उनके जीवन में जो उन्होंने कुछ किया उसको बताते हुए मेरी आँखें नम हो चुकी है। और मैं उनसे केवल एक ही सवाल करता हूँ, सालिम अली तुम लौटोगे ना, तुम ज़रूर यहाँ पर आओगे ना। धन्यवाद।